Hello students so six lectures हम ले चुके हैं on power series so this is our lecture number seven यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे existence of power series solution की। बहुत ही ज़्यादा सिंपल कंसेप्ट है। अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो समझ आएगा। देखिए, आप सॉल्यूशन निकाल लेंगे इसमें। सबसे पहले देखिए, शुरू से हम क्या निकालते आ रहे हैं? सॉल्यूशन का मतलब क्या समझते आ रहे हैं? हमें क्या दी होती थी? कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी होती थी, जैसे x square minus five x plus six is equal to zero ठीक है? इस टाइप की क्या दी होती थी हमें? कोई भी इक्वेशन दी होती थी। तो हमें क्या करना होता था? इसके सॉल्यूशन निकालना होता था। सॉल्यूशन का मतलब क्या होता था वहाँ पे कि आपको ना एक्स की वैल्यूज़ निकालनी है, जो कि क्या करें? इस इक्वेशन को क्या करें? सेटिस्फाई करें। तो हम डिफरेंट डिफरेंट वेज से क्या करते थे? जैसे x square minus three x minus two x plus six ये बन जाएँगे इसके। आप एक्स कॉमन लें यहाँ से x minus three minus two x minus three is equal to zero x minus two x minus three is equal to zero तो यहाँ से एक्स आ जाता था टू एंड थ्री तो इसका मतलब क्या किया हमने? इसके सोल्यूशन निकाल ली x is equal to two and three यानी कि एक्स की हमने क्या निकाल ली? वैल्यूज़ निकाल ली। तो यहाँ पे भी हम एग्जैक्टली वही करेंगे। यहाँ पे डिफरेंस क्या है? इसने कहा, इस differential equation को सॉल्व करो, ठीक है, कर देंगे। यानी कि आप समझ ही गए होंगे, आपको सॉल्व करने का मतलब आपको क्या निकालना है? वाई की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना, जो कि इस इक्वेशन को क्या करे, सेटिस्फाई करे। बट इसने एक चीज़ और कही है, वो क्या कही है कि सीरीज़ में इसको सॉल्व करो, मतलब आपको y की वैल्यू यानी कि इसका सॉल्यूशन किसमें चाहिए, एक सीरीज़ में चाहिए, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल मेथड है इसको सॉल्व करने का। फर्स्ट स्टेप में आप क्या करके चलते हो, आप y को मान ही लेते हो कि एक सीरीज़ के इक्वल है, m is equal to zero to infinity a m x raise to the power m, यही तो थी पावर सीरीज़ हमारी, आपको याद होगा। सो हम मान के ही चलते हैं। अब आप कहेंगे कि जब हमने ये मान ही लिया तो इसको सीरीज़ में ही सॉल्यूशन चाहिए था, अब हम आगे करेंगे क्या, आगे सॉल्व करना क्यों है हमें? हम क्या करेंगे, यहाँ ज़ीरो टू इन्फिनिटी यानी कि इन्फानाइट टर्म्स हैं, ठीक है, जिसमें हर एक कोफिशिएंट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो अब हमारा काम क्या है, इन सारे कोफिशिएंट्स को दो कोफिशिएंट्स ए नॉट और ए वन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना। हमें इतने सारे कोफिशिएंट्स नहीं चाहिए, हम क्या करेंगे, सारे कोफिशिएंट्स की वैल्यू निकाल लेंगे ए नॉट ए वन की टर्म में। दो ही कोफिशिएंट से हमें अपना काम चलाना है, ठीक है, ताकि हमारा जो सोल्यूशन है थोड़ा सिंप्लीफाइड हो, ठीक है। यानी कि फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन मान लेंगे कि summation m is equal to zero to infinity a m x raise to the power m इसके इक्वल है, ठीक है। अब आगे क्या कर सकते हैं, देखो सोचो, अब y है, ठीक है, हम यहाँ पुट कर देंगे, लेकिन हमें और क्या चाहिए, d y by d x की वैल्यू भी चाहिए, d two y by d x करके वैल्यू भी चाहिए, तो हम क्या कर लेंगे, उसको निकाल लेंगे। कैसे निकाल लेंगे, फर्स्टली सोल्यूशन आप मान के चलते हो लेट सोल्यूशन बी दिस, या फिर आप को लिख सकते हो summation m is equal to zero to infinity A m x raise to the power m. ठीक है, अब आपको रखने के लिए d y by d x भी निकालना पड़ेगा, d two y by d x square भी निकालना पड़ेगा। तो d y by d x हम पीछे कर चुके हैं, यानी कि जस्ट आप क्या कर दो, इसका डेरिवेटिव कर दो। तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, ए एम कॉन्स्टेंट है, कोई इफेक्ट नहीं होगा। X raise to the power m का डेरिवेटिव क्या होगा, m x raise to the power m minus one. Similarly d two y by d x square is equal to summation m is equal to two to infinity, इसका डेरिवेटिव यानी कि m and a m as it is, x raise to the power m minus one का डेरिवेटिव क्या होगा, m minus one x raise to the power m minus two. तीनों वैल्यूज आ गई, उठा के इस इक्वेशन में पुट कर दो, कुछ तो आएगा ही, उसके बाद देख लेंगे क्या आएगा। देखिए d two y by d x square की वैल्यू आप यहाँ रख दो, plus x d y by d x यानी कि ये रख दो, प्लस वाई, वाई मीन्स ये वैल्यू रख दो, इज इक्वल टू ज़ीरो। अब देखिए इसको इसने क्या किया, थोड़ा सिंप्लीफाई किया, यहाँ पे एक्स को ही अंदर ले गया, इसमें कोई चेंज नहीं किया, एज इट इज़ लिख दिया। यहाँ पे एक्स को ही अंदर लेके गया है, ठीक है, इसको एज इट इज़ लिख दिया। यहाँ तक आई थिंक आपको समझ आया है। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, अब यहाँ x की पावर m है, यहाँ x की पावर m है, यहाँ x की पावर m माइनस टू है। सो पिछले सारे कंसेप्ट्स यहाँ पे यूज़ होंगे, तो पिछले वाले लेक्चर ज़रूर देख लें इस वीडियो से पहले। So x raise to the power m minus two को x raise to the power k या फिर x raise to the power m आपको अगर उसमें कन्वर्ट करना है तो आप क्या करते थे, m माइनस टू को किसके इक्वल पुट कर देते थे, k के इक्वल। ठीक है, सेकेंड स्टेप में हम क्या करते थे कि टू रखने पे यहाँ वैल्यू क्या आ रही है, x raise to the power zero, तो उसमें हम समेशन कहाँ से स्टार्ट करेंगे, ज़ीरो से, ताकि इसकी वैल्यू ज़ीरो ही रहे। तो समेशन इसकी जगह क्या आ जाएगा, m, m की वैल्यू आई k plus two, m minus one यानी कि k mine k plus one sorry, A m यानी कि ए के प्लस टू, क्योंकि एम की वैल्यू है k plus two, x raise to the power k. ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने ये भी डिस्कस कर चुके हैं कि के हो एम हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप के को किससे रिप्लेस कर सकते हो, एम से रिप्लेस कर सकते हो, ताकि ये सारे सेम हो जाएं, क्योंकि ये अगर के हो गया तो वो थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा ना देखने में। तो हम x raise to the power m की फॉर्म में हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि जस्ट के को एम से रिप्लेस कर दीजिए। So m plus two, m plus one, a m plus two and x raise to the power m. ठीक है, यहाँ तक का बिल्कुल सिंपल फंडा है। वाई को मान के चलो, d y by d x की वैल्यू निकालो, d two y by d x की वैल्यू निकालो, जो आपको दी हुई है इक्वेशन उसमें पुट करो, यहाँ तक पहुँच जाएंगे। फिर सबकी पावर्स सेम बनाओ, जहाँ सेम नहीं है वहाँ आप क्या करो, शिफ्टिंग द इंडेक्स वाली जो कंसेप्ट है उसका यूज़ करके और यहाँ पे आप यहाँ तक पहुँच जाएंगे। उसके बाद सबकी पावर्स सेम हो गई। देखिए यानी कि इस इक्वेशन को आप इस टाइप से लिख सकते हो, उसने जस्ट वैल्यू पुट किया है वहाँ पे। अब इसने क्या किया कि यहाँ पे m is equal to zero to infinity a m x raise to the power m है, यहाँ पे m is equal to one to infinity m a m x raise to the power m है। तो x की पावर m और ए एम ये तो, तो कॉमन है, सिर्फ m एक्स्ट्रा है, तो क्यों ना इनको कॉमन ले लिया जाए। M plus one a m x raise to the power m हमने ले लिया, बट एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने की है, यहाँ कि एम वन से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ एम ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो इकट्ठा लिखेंगे तो एम को तो वन से स्टार्ट करना पड़ेगा, यानी कि जिनका कॉमन है। यहाँ क्या बच गया, m is equal to zero वाली टर्म तो रह गई, यानी कि m is equal to zero मतलब a naught x raise to power zero जो कि वन होता है, तो ए नॉट रह गया तो उसको हम अलग से ऐड कर देंगे बस, ठीक है। ये लिख के is equal to zero. Just हमने क्या किया, जहाँ जहाँ कोफिशिएंट सेम है ना उनको इकट्ठा कर दो, जो उनका छोटी यानी कि जैसे वन और टू है तो टू वाला आपको लेना है जो उन दोनों का मिनिमम कॉमन हो, और जो बच गया उसको अलग से लिख लीजिए, ठीक है। यहाँ तक हम पहुँच गए। उसके बाद आपको जस्ट कुछ नहीं करना, इनके कोफिशिएंट्स को ज़ीरो के इक्वल पुट करना है, ठीक है। जैसे सबसे पहले कांस्टेंट को, अब यहाँ पे कांस्टेंट टर्म कौन सी है, एक तो ए नोट है, यहाँ पे क्या इस टर्म में कोई कांस्टेंट टर्म है, नहीं है, क्योंकि m is equal to one से स्टार्ट हो रहा है और वन रखने पे x आएगा, कांस्टेंट नहीं आएगा, तो यहाँ तो आ ही नहीं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आएगी कांस्टेंट टर्म। M को जब आप जीरो रखेंगे, x raise to the power zero जो कि वन होता है, तो ये पूरी क्या बन जाएगी, कांस्टेंट टर्म बन जाएगी ना। क्या जीरो रखने पे टू ए टू, तो two a two plus a naught is equal to zero, ये हमारी कांस्टेंट थी, इसको हमने किसके इक्वल पुट कर दिया, जीरो के इक्वल। सो यहाँ से ए टू की वैल्यू निकाल लीजिए, क्या आ जाएगी, minus a two by two, यानी कि हमने ए टू को किसकी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, ए नॉट की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, हमने वही करना था। सिमिलरली नेक्स्ट को हम क्या करेंगे, अब एक्स का कोफिशिएंट को क्या करेंगे, जीरो के इक्वल पुट करेंगे। यहाँ तो कोई एक्स का कोफिशिएंट है ही नहीं, तो कांस्टेंट थी, ठीक है। यहाँ आएगा एक्स का कोफिशिएंट, क्या आएगा, m is equal to one रखने पे, जो कि आएगा टू ए वन, और इसका तो कोफिशिएंट लेना था टू ए वन, ये आ गया टू ए वन। यहाँ भी आएगी m is equal to one रखने पे, जो कि आएगी three into two a three, ठीक है। तो three into two a three plus two a one is equal to zero. So यहाँ से ए थ्री निकाल लीजिए, वो आएगा minus a one by three and so on a four. इस टाइप सब सबको कंपेयर करते जाएंगे तो आपको लास्ट में ना क्या चाहिए, जनरलाइज करना है इसको, यानी कि ए एन प्लस टू, अगर आप जैसे ए टू निकाल रहे हो तो ये आ रहा है, ए थ्री निकाल रहे हो तो ये आ रहा है, ए फोर निकाल रहे हो तो ये आ रहा है। तो इसको अब अप्रॉक्सीमेटली आपको देखना है कि ए एन प्लस टू कैसे आएगा, इसको जनरलाइज करना है कि इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब जब जब हम टू रख रहे हैं तो ज़ीरो आ रहा है, थ्री रख रहे हैं तो वन आ रहा है, यानी कि दो कम आ रहा है ना। तो एन प्लस टू यहाँ पे पहली बात तो क्या आएगा, ए एन आएगा। एंड सेकेंड थिंग क्या है, यहाँ पे माइनस साइन आएगा, ठीक है ना, माइनस साइन आएगा यहाँ पे और divided by n plus two आएगा। एन प्लस टू क्यों आएगा? जैसे हमने यहाँ पे क्या किया, जो यहाँ है वही डिवाइड में आ रहा है, n plus two, n plus two. So a two, two था तो टू डिवाइड में आ रहा है, थ्री था तो थ्री डिवाइड में आ रहा है, एंड, uh, फोर था तो फोर डिवाइड में। इसको छोड़ दीजिए फिलहाल, ये कंफ्यूज करेगा आपको। एक बार ये देख लीजिए, इसके हिसाब से बोल रहा है ये, यानी कि यहाँ ए फोर था तो ए टू आया, माइनस साइन आया और डिवाइड में क्या आया, एन प्लस टू आया। ये है हमारी जनरलाइज की हुई टर्म। तो यहाँ से आप क्या निकाल लेंगे। अब देखो इसने ये क्यों किया, क्योंकि हमारा काम ही यही है कि हमें सभी कोफिशिएंट्स को ए नॉट और ए वन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। अब इसकी वैल्यू तो आ गई ए टू के टर्म में, तो हमें, और ए टू की भी वैल्यू भी तो है ए नॉट की टर्म में, तो उसमें वैल्यूज पुट कर दो और ए नॉट की फॉर्म में इसकी वैल्यू आ जाएगी। सिमिलरली इसमें थ्री फोर फाइव पुट करके आपको सबको ए नॉट और ए वन की फॉर्म में क्या कर, अ, लेके आना है, ठीक है। सो एंड सो ऑन, इसने इस टाइप से लिखा हुआ है। इन सभी वैल्यूज़ को फिर आप इस सेकंड में पुट कर देंगे। सेकंड मतलब क्या, ये यानी कि ए नॉट तो है ही, एज इट इज़ रहेगा, a one x as it is रहेगा, लेकिन ए टू की वैल्यू हम निकाल चुके हैं। ए टू की वैल्यू क्या थी हमारे पास, minus a naught by two, तो minus a naught by two हमने रख दिया, plus minus a one by three x cube plus a naught by two into four x raise to the power five and so on. So उसके बाद आप क्या करेंगे, ए नॉट वाले टर्म्स को कॉमन ले लेंगे, ए नॉट कॉमन ले लेंगे, ए नॉट वाले टर्म्स प्लस जहाँ जहाँ ए वन है वहाँ कॉमन ले लेंगे ए वन, और अंदर जो बच गया वो लिख देंगे। ये हमारा क्या आ गया, सोल्यूशन आ गया सीरीज की फॉर्म में, ठीक है। एक बार रिमाइंड करा देती हूँ। सबसे पहले differential equation दी होगी, obviously x is equal to zero क्या होगा, ऑर्डिनरी पॉइंट होगा, ठीक है, क्योंकि ऑर्डिनरी पॉइंट की जो नेबरहुड होती है उसमें हर एक जो सोल्यूशन मतलब एग्जिस्ट करता है वहाँ पे। सो आप जस्ट ज़्यादा नहीं सोचना इस बारे में, आप ऑब्वियसली यहाँ लिखेंगे कि x is equal to zero क्या है, कोई ऑर्डिनरी पॉइंट है। सोल्यूशन हम y is equal to summation m is equal to zero to infinity a m x raise to the power m लेके चलेंगे। D y by d x आप लिखेंगे, d two y by d x square भी आप लिखेंगे, और ये कैसे लिखेंगे आई थिंक आपको समझ आया है, नहीं आया तो प्रीवियस वीडियोस में जाके देख लीजिए, वहाँ मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है इस चीज़ को। और ज़्यादा टफ ये है भी नहीं, डायरेक्टली आपको क्या करना है, डिफ्रेंसिएशन करना है। इस टर्म का डिफ्रेंसिएशन किया है और d two y by d x square भी इसका डिफ्रेंसिएशन किया है। तीनों वैल्यूज़ को उठा के इसमें पुट किया है मैंने। फिर x raise to the power m बनाना है सबको, यहाँ एम माइनस टू है तो इसको एम में चेंज कीजिए, ये भी मैं पहले आपको बता चुकी हूँ पहले वीडियोज़ में। एम माइनस टू को हम के पुट करेंगे, एम की वैल्यू निकाल लेंगे, और यहाँ एम टू से स्टार्ट है तो के ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये करने पे ही दोनों की एक्स की पावर सेम आ रही है, वरना डिफरेंट आ जाएंगी। और तो इसको आप इससे रिप्लेस कर दीजिए फिर के को एम से, ये चीज़ आ गई, यानी कि इसकी जगह आप ये रख सकते हैं। तो नेक्स्ट इक्वेशन में इसने क्या रखा हुआ है, इसकी जगह ये पुट किया हुआ है, ये दोनों सेम एज इट इज़ लिखे हैं इसने।
ये देखिए, फिर इसने क्या किया, जहाँ जहाँ कोफिशिएंट और एक्स की पावर सेम है वहाँ पे इसने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया। तो m plus one into a m x raise to the power m इसने कॉमन ले लिया। बट यहाँ पे एक डिफरेंस क्या है, एम वन से स्टार्ट था, एम जीरो से स्टार्ट था, तो इसने क्या किया, m is equal to one जो मिनिमम था वो क्या किया इसने कॉमन ले लिया, और जो नॉट, जो ज़ीरो वाला था यानी कि जो ए नॉट था उसको उसने अलग से ऐड कर दिया। ठीक है, अब हमारा क्या करना है, हमने सभी एक्स की पावर्स के कोफिशिएंट्स को ज़ीरो के इक्वल रखना है, यानी कि कांस्टेंट को रखेंगे ए टू की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की कोफिशिएंट को रखेंगे ए थ्री की वैल्यू आ जाएगी, एक्स स्क्वायर को कोफिशिएंट को रखेंगे ए फोर की वैल्यू आ जाएगी। सारे ही आप निकाल लेंगे, दो तीन निकालेंगे स्टार्टिंग और फिर इसको जनरलाइज कर देंगे। यहाँ से सारे कोफिशिएंट्स की वैल्यू को ए नॉट और ए वन के टर्म्स में निकाल लेंगे, उनको जाके सेकेंड इक्वेशन में पुट कर देंगे, ये आ जाएगी। जहाँ जो जो ए नॉट वाले टर्म्स हैं उनमें से ए नॉट कॉमन लेके जो बचा अंदर वो लिख दीजिए, प्लस ए वन वाले टर्म्स में से ए वन कॉमन लेके जो बचा वो लिख दीजिए। ये हमारा एक सिंपल सा मेथड है क्या करने का, यानी कि किसी भी differential equation को सॉल्व करने का सीरीज़ में। ठीक है, ये बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल था। एक और एग्जाम्पल हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। So keep learning and thanks for watching.